पुराने समय में शादी से पहले लड़का लड़की के बीच में किसी तरह का कॉम्णिकेशन नहीं होता था इसलिए शादी के वक्त कुछ ऐसी रस्में कराई जाती थी जिससे दुला दुलन को करीब लाया जा सके इसी तरह की एक रस्म है रुई उठाने की रस्म जिस रस्म के बारे में आजम बात करेंगे ये जो रुई उठाने की रस्म है ये दुला दुलन को करीब लेकर आती है साथ ही ये दुला दुलान के लिए एक तरह का टेस्ट होता है कि अगर दोनों में फ्यूचर में दोनों के ऊपर कोई विपत्ती आती है तो दोनों एक दूसरे के विपत्ती को किस तरह से और कितना जल्दी दूर कर सकते हैं कि खमा गनी साथ महीं का वराठ और आप सभी का स्वागत करते हूं हमारे यूट्यूब चैनल गुलसा और हिमसा पर यह जो रूई उठाने की रस्म है यह जुआजूई की रस्म के बाद खिलाई जाती है जुआजूई की रस्म भी दुला दुदन को करीब लाने के लिए एक दूसरे की हजिटेशन खत्म करने के लिए कराई जाती है यह बेसिकली एक गेम है और इसके उपर भी हमने एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रप्शन में मिल जाएगा यह वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग है क्योंकि यह गेम ही काफी इंट्र तनी जाती है इस रहसम में पहले दुले के ऊपर एकएंक उठावां उठानी होती है इसके बाद दुले को वो रूभी पटावत उठानी होती है का कि झाल झाल इसके बाद दुला दुला ने एक दूसरे को मीठे चामल खिलाते हैं और एक दूसरे का मुह मीठा कराते हैं झाल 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 तो दोस्तों कैसे लगे आपको ये रस्म हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और अगर चानल को अभी तद भी सब्सक्राइब नहीं किया तो चानल को सब्सक्राइब कर लें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन्स पाने के लिए बैल आइकन प्रेस करें हमारे वीडियो को लाइक करें शेर करें खमा गनीसा झाल